Back to my YouTube channel guys. आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। रजे अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको इतनी अमाउंट फ़ीस पे करनी है और आपकी ielts है वो क्लियर हो जाएगी। और जैसे कि रजे यहाँ मैं एक रियल एग्जांपल देना चाहती हूँ कि काफ़ी बच्चे होते हैं कि जिनका सेकंड टाइम एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता, कुछ बच्चों का थर्ड में नहीं होता और कुछ बच्चों का फोर्थ अटैम्प्ट में नहीं होता, जिसकी वजह से क्या होता है कि बच्चे फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और पेरेंट्स का प्रेशर बार बार पड़ना शुरू हो जाता है कि उनके उनके जो रिलेटिव हैं उनके बच्चों ने फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर किया, तो इस वे से बच्चे क्या करते हैं, एक रॉन्ग वे ऑप्ट करते हैं। ऐसा ही सेम केस एक मेरे एक स्टूडेंट के साथ हुआ। जैसे कि रजे उस स्टूडेंट ने क्या किया कि उसने one lakh fifty thousand rupees pay किए थे, जैसे कि रियल ielts वाला एग्ज़ाम का TRF लेने के लिए। तो at the end of the day क्या होता है कि रजे जब वो अप्लाई करता है Canada के लिए तो Canada उसको फाइव इयर्स का बैन दे देता है, because जो वो TRF आता है तो वो TRF वहाँ से वेरीफाई हो जाता है कि ये एक्चुअल में ielts एग्ज़ाम इसने नहीं दिया है। और जैसे कि रजो उस बच्चे ने फर्स्ट अटैम्प्ट में भी उसके स्कोर नहीं आए थे और सेकंड में भी नहीं आए थे और थर्ड अटैम्प्ट में भी स्कोर नहीं आए थे और फोर्थ अटैम्प्ट में उस बच्चे के direct six point five band scores आए हुए थे, जिसकी वजह से उन्होंने जब चेकिंग की तो पता चला कि वो उसका TRF है वो जेन्युइन नहीं है और इस कारण की वजह से उसे Canada के लिए फाइव ईयर्स का बैन लगाया गया है। So guys be safe. And guys मैं ये चीज़ कहना चाहती हूँ, अगर आपको कहीं भी ये ऐड शो होती है, अगर आपको व्हाट्सएप पर मैसेज आता है या इंस्टाग्राम पर आपको कहीं ऐड शो होती है तो उन पर ट्रस्ट मत कीजिएगा, आपकी मनी भी वेस्ट होगी, साथ ही साथ आपका करियर भी स्पॉयल होगा। सो गाइस बी सेफ। अगर आपको ये वाली वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि ये फ्रॉड बच्चों के साथ कम हो और बच्चों को भी इस चीज़ के बारे में नॉलेज पता चल पाए। अगर आपको ये वाली वीडियो हेल्पफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And thank you for watching.